आप सभी को गणगौर पूजा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर गणगौर पूजा की तैयारी कर रही हूँ और आज की वीडियो में हम जानेंगे कि गणगौर पूजा कैसे की जाती है। तो देखिए, गणगौर माई और ईसर जी को भगवान शिव और माता पार्वती का ही स्वरूप माना जाता है। गणगौर माता अखंड सुहाग देती हैं, इसीलिए सुहागिन महिलाएं अखंड सुहाग की प्राप्ति के लिए गणगौर माता की पूजा करती हैं। पूजा में क्या-क्या सामग्री चाहिए होगी, इसका वीडियो तो पहले ही चैनल पर आ चुका है। अब हम देखेंगे कि हम गणगौर की पूजा बहुत ही सरल विधि से घर पर कैसे करते हैं। तो देखिए, मैंने छोटे-छोटे से गणगौर जी और ईसर जी बनाए हैं। आपको कैसे लगे जरूर बताना और आप भी बहुत आसानी से बना सकते हैं घर पर ही। वीडियो चैनल पर है, आप एक बार देख लीजिएगा। चलिए अब हम पूजा शुरू करते हैं। गणगौर पूजा के लिए सबसे पहले हमें पाटे को धोना होता है। तो पहले के लोग तो देखिए अच्छे से जल से पाटे को धो लेते थे, अभी बस हम दूर्वा घास से छींटे लगाकर पाटे धोने का नेक कर लेते हैं और गीत गाते हैं। तो पाटा धोए पाटा दो बीरा की भान पाटा धो, ये वाला गीत गाया जाता है। पूरा गीत आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। गणगौर पूजा के सभी गीत आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे, आप वहां से देख लेना। तो देखिए, दुर्वा घास से ऐसे छींटे लगाकर हम पाटे को धो लेंगे। अब इसके बाद हमें इस पर दूब यानी दुर्वा घास रखनी है। आपको किसी भी पार्क में ये घास मिल जाएगी, आप वहां से मंगवा लें। और देखिए, इस पाटे के ऊपर हम ये दूब रख देंगे। अब इस दूब के ऊपर हमें गणगौर माई और ईसर जी को विराजमान करना है। तो गणगौर माई और ईसर जी की जो मिट्टी की मूर्तियां आपने बनाई हैं उनको आप दूब के ऊपर विराजमान कर दें। अब देखिए, गणगौर माई को हमें लाल रंग की चुनरी उड़ानी है। आप लाल रंग की चुनरी या कोई भी लाल रंग का कपड़ा उड़ा सकते हैं। और ईसर जी को सफेद रंग का कपड़ा उड़ाना है। कपड़ा ना हो तो आप कलावा ले लीजिएगा। अब इसके बाद हम थोड़े से गेहूं के दाने रखेंगे और इस पर गणेश जी को विराजमान कर देंगे। गणेश जी का पूजन साथ में जरूर किया जाता है। अब देखिए, सबसे पहले तो शुद्धिकरण कर लेंगे। पाटे पर हम देखिए थोड़ा सा जल छिड़क कर सभी को शुद्ध कर लेंगे, यानी शुद्धिकरण कर लेंगे। उसके बाद हम पूजा शुरू करेंगे। तो सबसे पहले दातुन देते हैं। यहाँ पर सोलह तार हमें दूब के लेने हैं। गणेश जी को सोलह तार की दातुन देंगे, उसके बाद हम ईसर जी को सोलह तार की दातुन दे देंगे और फिर सोलह तार की दातुन हम गणगौर माई को देंगे। इस तरह से देखिए हमें दातुन देनी है। उसके बाद आप कोई भी कोरा पेज ले लें, आप दीवार पर भी टिक्की लगा सकते हैं, कोरे पेज पर स्वास्तिक बनाकर इस पर भी आप टिक्की लगा सकते हैं। साइड में ही चौकी पर हमने रख लिया है कोरे पेज को भी। तो पहले गणेश जी को तिलक करेंगे, फिर ईसर जी को, गणगौर माई को तिलक कर लेंगे। इसके बाद जो जहां पर आप तिलक कर रहे हैं ना, वहां पर मेहंदी से आप कलावा लगा लें और फिर हम सबसे पहले रोली की टिक्की देंगे। तो देखिए, इसके अंदर हर महिला जो भी पूजा कर रही है अपने नाम की सोलह टिक्की लगाएगी। तो सबसे पहले हमें रोली की टिक्की लगानी है, सोलह टिक्की रोली की हो गई। फिर हम गणेश जी को, ईसर जी को, गणगौर जी को मेहंदी लगाएंगे और सोलह टिक्की हम मेहंदी की लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए सोलह टिक्की मेहंदी की लगानी है। इसके बाद हम काजल लगाएंगे। तो ईसर जी को, गणगौर जी को, सबको काजल लगा देंगे। उसके बाद हम सोलह टिक्की काजल की लगाएंगे। तो देखिए, आप चाहें तो डब्बी वाला काजल ले लें, नहीं तो स्टिक वाले काजल की भी टिक्की लगा सकते हैं। इस तरह से सोलह सोलह टिक्की हमें ये तीनों लगानी है और हर महिला अपने नाम की अलग टिक्की लगाती है। तो सोलह टिक्कियों का बहुत महत्व है, जरूर लगाएं।
इसके बाद हमें सुहाग का जल तैयार करना है। तो देखिए कोई भी आप बर्तन ले लीजिए, उसमें पहले हम कच्चा दूध ले लेंगे। तो यहाँ पर कच्चा दूध मैंने डाल लिया है। अब हम इसमें शुद्ध जल डालेंगे। तो देखिए जल से हमें भर लेना है। अगर आप दूध ना डालना चाहें तो कोई बात नहीं, सिर्फ जल भी ले सकते हैं आप। तो इसके बाद इस जल में हम एक हल्दी की गांठ डाल देंगे, एक हमें सुपारी डालनी है, एक सिक्का डालेंगे, एक कोड़ी डालेंगे। देखिए इस तरह की कोड़ी आती है, कोड़ी डाल लेंगे, एक चांदी का छल्ला हम डालेंगे। पांचों चीजें हमें जल में डाल लेनी है। और यहाँ पर एक लोटा जल भी मैंने ले लिया है। अब देखिए दुर्वा घास के सोलह सोलह तार की गुच्छी बनाएंगे और इस तरह से छींटे लगाएंगे। तो इस तरह से छींटे लगाने हैं और साथ में गीत भी गाया जाता है। तो गीत का वीडियो आपको अलग से चैनल पर मिल जाएगा, गीत आप वहां से देख लेना। आप वो गीत चलाकर भी छांटे लगा सकते हैं। सोलह बार हमें इस तरह से छांटे लगाने हैं। तो ईसर जी गणगौर जी को छांटे लगा देंगे। उसके बाद भोग समर्पित करेंगे। तो देखिए आप हलवे का भोग समर्पित कर सकते हैं, गुलगुले बना सकते हैं, पूड़े बना सकते हैं, यानी आटे से बनाई कोई भी मिठाई का भोग आप लगा सकते हैं। और अगर आप अपनी शादी के बाद पहली बार गणगौर पूज रहे हैं तो फिर आपको सोलह सोलह गोने बनाने होंगे। गुणे या गोने बोलते हैं, तो गुणे का भोग आपको लगाना होगा। अगर आप हर बार की गणगौर पूज रहे हैं तो फिर आप हलवे, पूड़े या गुलगुले से भोग लगा सकते हैं। भोग हम लगा देंगे। उसके बाद फिर हम गणगौर की कहानी सुनेंगे। तो अपने सीधे हाथ में गेहूं के दाने लेकर गणगौर माई की कहानी सुनी जाती है। कहानी का वीडियो भी आपको चैनल पर मिल जाएगा, आप वहां से देख लेना। सभी वीडियोज के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से देख लेना। कहानी सुनने के बाद जो हाथ में हमने गेहूं के दाने लिए हैं वो ईसर जी को, गणगौर जी को समर्पित करेंगे। बाकी दाने हम जल के लोटे में डाल देंगे। इस तरह से कहानी सुननी है। इस तरह से हमारी पूजा देखिए पूर्ण हो जाएगी। अब कहानी सुनने के बाद जो जल का लोटा है, जो हमने कहानी सुनी है, जल का लोटा है, सूर्य देवता को हम अर्घ दे देंगे। अर्घ देते समय भी आपको गीत गाना है। और जो हमने सुहाग जल बनाया था, इसमें जो पांचों चीजें हमने डाली हैं वो हम अलग से निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो आपने सुपारी, सिक्का और हल्दी की गांठ और जो छल्ला आपने डाला था, कोड़ी डाली थी, पांचों चीजें हमें निकाल के अलग यहीं पर रख लेनी है। जहाँ पर गणगौर पूजा आपने की है वहीं पर हम रख लेंगे। और जो ये सुहाग जल है इसको आप अपने आंगन में या छत में ऐसे घुमाते हुए सिला देते हैं, यानी सींच देते हैं। खुली जगह नहीं है तो आप सूर्य देवता को भी ये जल सींच सकते हैं या पौधों में भी आप ये जल डाल सकते हैं। तो इस तरह से हमें ये जल डालना है। और ये पांचों चीजें आप यहीं पर रहने दें, क्योंकि जब पानी पिलाएंगे शाम को और विदाई के समय भी ये काम आएंगी। तो इस तरह से हम गणगौर पूजा करते हैं। फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पर दिया नहीं जलाया जाता है, लेकिन किसी किसी के यहाँ पर गणगौर पूजा में दिया भी जलाया जाता है। तो अगर आपके यहाँ पर दिया जलाया जाता है तो आप दिया भी जला सकते हैं। वैसे दिया जलाना शुभ होता है, तो आप जलाना चाहें तो दिया जला सकते हैं, और अगर आप दिया ना जलाना चाहें तो आप दिए को स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरह से बहुत ही आसान विधि से आप गणगौर जी का पूजन कर सकते हैं। और गणगौर पूजा में जो जो गीत गाए जाएंगे उन सब का वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगा और कहानी का वीडियो भी चैनल पर मिल जाएगा। उन सभी वीडियोज की एक प्लेलिस्ट बनाकर लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उन्हें भी एक बार जरूर देखना। फ्रेंड्स, गणगौर पूजा की अगर सरल विधि का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। जय गणगौर माई।